C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये अध्याय एक है, परिमेय संख्याएँ। पृष्ठ संख्या सात। एक दशमलव दो दशमलव तीन, साहचर्यता, सहचारिता। एक, पूर्ण संख्याएँ। निम्नलिखित सारणी के माध्यम से पूर्ण संख्याओं के लिए चार संक्रियाओं की साहचर्यता को स्मरण कीजिए। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं। पहला स्तंभ है संक्रिया, दूसरा संख्याएँ, तीसरा टिप्पणी। पंक्ति एक, योग, रिक्त स्थान, योग साहचर्य है। पंक्ति दो, व्यवकलन, रिक्त स्थान, व्यवकलन साहचर्य नहीं है। पंक्ति तीन, गुणन। क्या सात गुणा कोष्ठक में दो गुणा पाँच बराबर है कोष्ठक में सात गुणा दो गुणा पाँच? क्या चार गुणा कोष्ठक में छह गुणा शून्य बराबर है कोष्ठक में चार गुणा छह गुणा शून्य? किन्हीं तीन पूर्ण संख्याओं ए, बी तथा सी के लिए ए गुणा कोष्ठक में बी गुणा सी बराबर है कोष्ठक में ए गुणा बी गुणा सी। गुणन साहचर्य है। पंक्ति चार, भाग। रिक्त स्थान, भाग साहचर्य नहीं है। इस सारणी को भरिए और अंतिम स्तंभ में दी गई टिप्पणियों को सत्यापित कीजिए। प्राकृत संख्याओं के लिए विभिन्न संक्रियाओं की साहचर्यता की स्वयं जांच कीजिए। दो पूर्णांक। पूर्णांक के लिए चार संक्रियाओं की साहचर्यता निम्नलिखित सारणी से देखी जा सकती है। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं, संक्रिया, संख्याएँ और टिप्पणी। पंक्ति एक। योग। क्या कोष्ठक में घटा दो जमा कोष्ठक प्रारंभ तीन जमा कोष्ठक में घटा चार कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ कोष्ठक में घटा दो जमा तीन कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक में घटा चार क्या घटा छः जमा कोष्ठक प्रारंभ, कोष्ठक में घटा चार जमा कोष्ठक में घटा पाँच, कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ, कोष्ठक में घटा छः जमा कोष्ठक में घटा चार, कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक में घटा पाँच। किन्हीं तीन पूर्ण संख्याओं ए, बी तथा सी के लिए ए जमा कोष्ठक में बी जमा सी बराबर है कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी। योग साहचर्य है। पृष्ठ संख्या आठ, पंक्ति दो। व्यवकलन। क्या पाँच घटा कोष्ठक में सात घटा तीन बराबर है कोष्ठक में पाँच घटा सात घटा तीन। व्यवकलन साहचर्य नहीं है। पंक्ति तीन। क्या पाँच गुणा कोष्ठक प्रारंभ घटा सात गुणा घटा आठ कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ पाँच गुणा कोष्ठक में घटा सात कोष्ठक अंत गुणा कोष्ठक में घटा आठ। क्या कोष्ठक में घटा चार गुणा कोष्ठक प्रारंभ कोष्ठक में घटा आठ गुणा कोष्ठक में घटा पाँच कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ कोष्ठक में घटा चार गुणा कोष्ठक में घटा आठ कोष्ठक अंत गुणा कोष्ठक में घटा पाँच। किन्हीं तीन पूर्ण संख्याओं ए, बी तथा सी के लिए ए गुणा कोष्ठक में बी गुणा सी बराबर है कोष्ठक में ए गुणा बी गुणा सी। गुणन साहचर्य है। पंक्ति चार, भाग। क्या कोष्ठक प्रारंभ, कोष्ठक में घटा दस, भाग दो, कोष्ठक अंत, भाग कोष्ठक में घटा पाँच बराबर है कोष्ठक में घटा दस, भाग कोष्ठक प्रारंभ दो भाग कोष्ठक में घटा पाँच कोष्ठक अंत। भाग साहचर्य नहीं है। तीन परिमेय संख्याएँ।
ए, योग। हम पाते हैं घटा दो बटा तीन जमा कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा पाँच जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत बराबर है घटा दो बटा तीन जमा कोष्ठक में घटा सात बटा तीस बराबर है घटा सत्ताईस बटा तीस बराबर है घटा नौ बटा दस। कोष्ठक प्रारंभ घटा दो बटा तीन जमा तीन बटा पाँच कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः बराबर है घटा एक बटा पंद्रह जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः बराबर है घटा सत्ताईस बटा तीस बराबर है घटा नौ बटा दस। इसलिए घटा दो बटा तीन जमा कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा पाँच जमा कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ घटा दो बटा तीन जमा तीन बटा पाँच कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक में घटा पाँच जमा छः। ज्ञात कीजिए घटा एक बटा दो जमा कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा सात जमा कोष्ठक में घटा चार बटा तीन कोष्ठक अंत और कोष्ठक प्रारंभ घटा एक बटा दो जमा तीन बटा सात कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक में घटा चार बटा तीन। क्या ये दोनों योग समान हैं? कुछ और परिमेय संख्याएँ लीजिए। उपर्युक्त उदाहरणों की तरह उन्हें जोड़िए और देखिए कि क्या दोनों योग समान हैं। हम पाते हैं कि परिमेय संख्याओं के लिए योग साहचर्य है, अर्थात किन्हीं तीन परिमेय संख्याओं ए, बी तथा सी के लिए ए जमा कोष्ठक में बी जमा सी बराबर है कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी। बी व्यवकलन। आप पहले से जानते हैं कि व्यवकलन पूर्णांकों के लिए सहचारी नहीं है। परिमेय संख्याओं के बारे में आप क्या कह सकते हैं? क्या घटा दो बटा तीन घटा कोष्ठक प्रारंभ घटा चार बटा पाँच घटा एक बटा दो कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ दो बटा तीन घटा कोष्ठक में घटा चार बटा पाँच कोष्ठक अंत घटा एक बटा दो। स्वयं जांच कीजिए। परिमेय संख्याओं के लिए व्यवकलन साहचर्य नहीं है।
पृष्ठ संख्या नौ। सी। गुणन। आइए हम गुणन के लिए साहचर्यता की जाँच करते हैं। घटा सात बटा तीन गुणा कोष्ठक प्रारंभ पाँच बटा चार गुणा दो बटा नौ कोष्ठक अंत बराबर है घटा सात बटा तीन गुणा दस बटा छत्तीस बराबर है घटा सत्तर बटा एक सौ आठ बराबर है घटा पैंतीस बटा चौवन। कोष्ठक प्रारंभ घटा सात बटा तीन गुणा पाँच बटा चार कोष्ठक अंत गुणा दो बटा नौ बराबर है रिक्त स्थान। हम पाते हैं कि घटा सात बटा तीन गुणा कोष्ठक प्रारंभ पाँच बटा चार गुणा दो बटा नौ कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ घटा सात बटा तीन गुणा पाँच बटा चार कोष्ठक अंत गुणा दो बटा नौ। क्या दो बटा तीन गुणा कोष्ठक प्रारंभ घटा छः बटा सात गुणा चार बटा पाँच कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ दो बटा तीन गुणा घटा छः बटा सात कोष्ठक अंत गुणा चार बटा पाँच। कुछ और परिमेय संख्याएँ लीजिए और स्वयं जाँच कीजिए। हम पाते हैं कि परिमेय संख्याओं के लिए गुणन साहचर्य है, अर्थात किन्हीं तीन परिमेय संख्याओं ए, बी तथा सी के लिए ए गुणा कोष्ठक में बी गुणा सी बराबर है कोष्ठक में ए गुणा बी गुणा सी। डी भाग। याद कीजिए कि पूर्णांकों के लिए विभाजन सहचारी नहीं है। परिमेय संख्याओं के बारे में आप क्या कह सकते हैं? आइए समझते हैं कि यदि एक बटा दो भाग कोष्ठक प्रारंभ घटा एक बटा तीन भाग दो बटा पाँच कोष्ठक अंत बराबर है कोष्ठक प्रारंभ एक बटा दो भाग कोष्ठक में घटा एक बटा तीन कोष्ठक अंत भाग दो बटा पाँच। हम पाते हैं बायां पक्ष यानी एल एच एस बराबर है एक बटा दो भाग कोष्ठक प्रारंभ घटा एक बटा तीन भाग दो बटा पाँच कोष्ठक अंत।
बराबर है एक बटा दो भाग कोष्ठक प्रारंभ घटा एक बटा तीन गुणा पाँच बटा दो कोष्ठक अंत दो बटा पाँच का व्युत्क्रम पाँच बटा दो है। बराबर है एक बटा दो भाग कोष्ठक में घटा पाँच बटा छः बराबर है रिक्त स्थान। पुनः दायां पक्ष यानी आर एच एस बराबर है कोष्ठक प्रारंभ एक बटा दो भाग कोष्ठक में घटा एक बटा तीन कोष्ठक अंत भाग दो बटा पाँच बराबर है कोष्ठक प्रारंभ एक बटा दो गुणा घटा तीन बटा एक कोष्ठक अंत भाग दो बटा पाँच बराबर है घटा तीन बटा दो भाग दो बटा पाँच बराबर है रिक्त स्थान। क्या एल एच एस बराबर है आर एच एस? स्वयं जांच कीजिए। आप पाएंगे कि परिमेय संख्याओं के लिए भाग साहचर्य नहीं है। पृष्ठ संख्या दस। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। इस सारणी में दो स्तंभ हैं, संख्याएं और साहचर्य। साहचर्य को चार स्तंभों में बांटा गया है, योग के लिए, व्यवकलन के लिए, गुणन के लिए, भाग के लिए। पंक्ति एक, परिमेय संख्याएं, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, नहीं। पंक्ति दो, पूर्णांक, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, हाँ, रिक्त स्थान। पंक्ति तीन, पूर्ण संख्याएं, हाँ, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। पंक्ति चार, प्राकृत संख्याएं, रिक्त स्थान, नहीं, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। उदाहरण एक, ज्ञात कीजिए तीन बटा सात जमा कोष्ठक में घटा छः बटा ग्यारह जमा कोष्ठक में घटा आठ बटा इक्कीस जमा कोष्ठक में पाँच बटा बाईस। हल तीन बटा सात जमा कोष्ठक में घटा छः बटा ग्यारह जमा कोष्ठक में घटा आठ बटा इक्कीस जमा कोष्ठक में पाँच बटा बाईस बराबर है एक सौ अट्ठानवे बटा चार सौ बासठ जमा कोष्ठक में घटा दो सौ बावन बटा चार सौ बासठ जमा कोष्ठक में एक सौ छिहत्तर बटा चार सौ बासठ जमा कोष्ठक में एक सौ पाँच बटा चार सौ बासठ। नोट कीजिए कि सात, ग्यारह, इक्कीस तथा बाईस का एल एस पी चार सौ बासठ है। बराबर है एक सौ अट्ठानवे घटा दो सौ बावन घटा एक सौ छिहत्तर जमा एक सौ पाँच बटा चार सौ बासठ बराबर है घटा एक सौ पच्चीस बटा चार सौ बासठ। हम इसे निम्नलिखित प्रकार से भी हल कर सकते हैं। तीन बटा सात जमा कोष्ठक में घटा छः बटा ग्यारह जमा कोष्ठक में घटा आठ बटा इक्कीस जमा पाँच बटा बाईस बराबर है कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा सात जमा कोष्ठक में घटा आठ बटा इक्कीस कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक प्रारंभ घटा छः बटा ग्यारह जमा पाँच बटा बाईस कोष्ठक अंत। क्रम विनिमयता और साहचर्यता के उपयोग से बराबर है कोष्ठक प्रारंभ नौ जमा कोष्ठक में घटा आठ बटा इक्कीस कोष्ठक अंत जमा कोष्ठक प्रारंभ घटा बारह जमा पाँच बटा बाईस कोष्ठक अंत। सात और इक्कीस का एल एस पी इक्कीस है, ग्यारह और बाईस का एल एस पी बाईस है, बराबर है एक बटा इक्कीस जमा कोष्ठक में घटा सात बटा बाईस बराबर है बाईस घटा एक सौ सैंतालीस बटा चार सौ बासठ बराबर है घटा एक सौ पच्चीस बटा चार सौ बासठ। क्या आप सोचते हैं कि क्रम विनिमयता और साहचर्यता के गुणधर्मों की सहायता से परिकलन आसान हो गया है? पृष्ठ संख्या ग्यारह। उदाहरण दो, ज्ञात कीजिए घटा चार बटा पाँच गुणा तीन बटा सात गुणा पंद्रह बटा सोलह गुणा कोष्टक में घटा चौदह बटा नौ।
हल हमें प्राप्त है घटा चार बटा पाँच गुणा तीन बटा सात गुणा पंद्रह बटा सोलह गुणा कोष्ठक में घटा चौदह बटा नौ बराबर है कोष्ठक प्रारंभ घटा चार गुणा तीन बटा पाँच गुणा सात कोष्ठक अंत गुणा कोष्ठक प्रारंभ पंद्रह गुणा कोष्ठक में घटा चौदह बटा सोलह गुणा नौ कोष्ठक अंत बराबर है घटा बारह बटा पैंतीस गुणा घटा पैंतीस बटा चौबीस बराबर है घटा बारह गुणा कोष्ठक में घटा पैंतीस बटा पैंतीस गुणा चौबीस बराबर है एक बटा दो। हम इसे निम्नलिखित प्रकार से भी हल कर सकते हैं। घटा चार बटा पाँच गुणा तीन बटा सात गुणा पंद्रह बटा सोलह गुणा कोष्ठक में घटा चौदह बटा नौ बराबर है कोष्ठक प्रारंभ घटा चार बटा पाँच गुणा पंद्रह बटा सोलह कोष्ठक अंत गुणा कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा सात गुणा कोष्ठक में घटा चौदह बटा नौ कोष्ठक अंत क्रम विनिमयता और साहचर्यता के उपयोग से बराबर है घटा तीन बटा चार गुणा कोष्ठक में घटा दो बटा तीन बराबर है एक बटा दो। एक दशमलव दो दशमलव चार शून्य की भूमिका। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। दो जमा शून्य बराबर है शून्य जमा दो बराबर है दो। शून्य को पूर्ण संख्या से जोड़ना। घटा पाँच जमा शून्य बराबर है रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर है घटा पाँच। शून्य को पूर्णांक में जोड़ना। घटा दो बटा सात जमा रिक्त स्थान बराबर है शून्य जमा कोष्ठक में घटा दो बटा सात बराबर है घटा दो बटा सात। शून्य को परिमेय संख्या में जोड़ना। आप पहले भी इस प्रकार के योग ज्ञात कर चुके हैं। ऐसे कुछ और योग ज्ञात कीजिए। आप क्या समझते हैं? आप पाएँगे कि जब किसी पूर्ण संख्या में शून्य जोड़ा जाता है तो योग फिर से वही पूर्ण संख्या होती है। यह तथ्य पूर्णांकों और परिमेय संख्याओं के लिए भी सत्य है। व्यापक रूप से a जमा शून्य बराबर है शून्य जमा a बराबर है a, जहाँ a एक पूर्ण संख्या है।
B जमा शून्य बराबर है शून्य जमा b बराबर है b, जहाँ b एक पूर्णांक है। C जमा शून्य बराबर है शून्य जमा c बराबर है c, जहाँ c एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्याओं के योग के लिए शून्य एक तत्समक कहलाता है। यहाँ पूर्णांकों और पूर्ण संख्याओं के लिए भी योज्य तत्समक है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.